नमस्कार दोस्तों, AIMC Education में आप सबों का बहुत बहुत स्वागत। आज के इस वीडियो सेशन में हम CLASS XI का term I का एक टॉपिक देखने जा रहे हैं, वो है Limits. और आज के इस सेशन में हम Limits से रिलेटेड 20 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने जा रहे हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs का ये सेशन है। I hope कि आपकी तैयारी में ये बहुत ही मददगार साबित होगा। बिना कोई देरी किए आज का सेशन अब शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है limit x tends to 3 x square minus nine by x minus three is equal to. तो हमें इसका लिमिट निकालना है। तो यहाँ पर देखिए, अगर आपको x square minus nine by x minus three का लिमिट निकालना है तो आप क्या कर सकते हैं, इसमें आपको यहाँ पर लिमिट x tends to 3 है, ऊपर फैक्टराइज कर सकते हैं आप। तो यहाँ पर लिमिट x tends to 3 और फिर ये हो जाएगा x plus three into x minus three upon x minus three, और फिर आप x minus three वाले फैक्टर्स को कैंसिल करा दीजिए। अब आप लिमिट यहाँ पर पुट कर दीजिए, लिमिट x tends to 3 है तो ये आ जाएगा x की जगह पे 3 और प्लस में 3 है, तो अल्टीमेटली आपको क्या आंसर आ जाएगा 6। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बी। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। लिमिट h tends to 0 है, root under of x plus h minus root under x upon h है। जब भी इस तरह का क्वेश्चन आपको मिलता है तो उसमें अगर रूट अंडर होते हैं, चाहे ऊपर हो या नीचे, मतलब न्यूमरेटर में हो या डिनोमिनेटर में हो, तो आपको रेशनलाइज करना पड़ता है ऐसे क्वेश्चंस में। तो आप जो है यहाँ पर रेशनलाइज कर लीजिए। तो यहाँ पर लिमिट h tends to 0 तो है ही हमारे पास, उसके बाद जो है हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर रैशनलाइज कराएंगे तो इसके कॉन्जुगेट से हमें मल्टीप्लाई कराना होगा ताकि ये a square minus b square का फॉर्म बन जाए। तो x प्लस एच हो जाएगा, अगर रूट अंडर का स्क्वायर होता है तो रूट अंडर हट जाता है और ये माइनस एक्स हो जाएगा, जबकि नीचे हमारे पास क्या आएगा, एक तो h ऑलरेडी है, दूसरा हमारे पास आएगा root under of x plus h और फिर plus root under of x। ठीक है, I hope कि आपको ये समझ में आ रहा होगा कि कैसे ये हो रहा है। फिर यहाँ पर देखिए ये x x कैंसिल हो गया और ये h इससे कैंसिल हो गया, यानी कि ऊपर आपके पास वन बचा हुआ है। H tends to zero है तो यहाँ पर हम जीरो डालेंगे तो यहाँ पर सिर्फ रूट अंडर ऑफ x बचा रह जाएगा, तो one by two root under of x इसका आंसर हो जाएगा। तो one by two root under x जो है वो है डी ऑप्शन, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Limit x tends to one by two दिया हुआ है। ये एक्चुअली ऐसा, ऐसे क्वेश्चन हैं जो अभी हमने दो ऊपर देखे, question number one, question number two और ये क्वेश्चन नंबर थ्री है। ये भी अगर आप सीधा, सीधी सीधी वैल्यू जो है x की डाल दें तो आपको ये जीरो बाय जीरो फॉर्म में आ जाता है। जीरो बाय जीरो फॉर्म को हम इनडिटर्मिनेट फॉर्म कहते हैं, इनडिटर्मिनेट फॉर्म कहते हैं हम इसको। तो हम जो है यहाँ पर क्या करते हैं, इनडिटर्मिनेट फॉर्म को ख़त्म करने के लिए हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को फैक्टराइज कर देते हैं, जिनका भी फैक्टराइजेशन पॉसिबल है। तो हम जो है यहाँ पर अगर देखें तो हमारे पास न्यूमरेटर का फैक्टराइजेशन पॉसिबल है, तो हम जो है यहाँ पर न्यूमरेटर का फैक्टराइजेशन कर देंगे। ये हो जाएगा limit x tends to one by two, x tends to one by two, और यहाँ पर ये इसका जो फैक्टर होगा वो होगा four two x, four x square minus one है ना, तो टू एक्स प्लस वन एक फैक्टर होगा और two x minus two x plus one और टू एक्स माइनस वन एक दूसरा फैक्टर होगा, और अपॉन में टू एक्स माइनस वन है। ठीक है, तो ये जो है आप फिर इनको कैंसिल करा दीजिए। अब आप टू यहाँ पर x की जगह पे वन बाय टू डालिए तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा प्लस वन, मतलब इसका जो लिमिट है वो कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। तो टू आप देख लीजिए ऑप्शन वाइज ये ए ऑप्शन करेक्ट है।
क्वेश्चन नंबर फोर, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसमें अगर आप देखेंगे तो ये क्या है कि लिमिट x tends to one है और फिर आपके पास यहाँ पर x power m minus one है अपॉन में x power n minus one है, ठीक है। तो आप यहाँ पर इसकी लिमिट निकालने के लिए एक फॉर्मूला यूज करेंगे, तो उसके लिए इसको सुटेबली चेंज करेंगे पहले। तो वो हम कैसे करते हैं, वो करते हैं कि x power m है माइनस वन की पावर भी m हम कर देते हैं, अपॉन में आप x minus one लिख सकते हैं इसको, और होल अपॉन हमारे पास x power n minus one power n और अपॉन में x minus one, ठीक है। जब हम न्यूमरेटर की लिमिट निकालेंगे तो हमें क्या आएगा, हमें आएगा m into one की पावर में m minus one, ठीक है। जबकि हम डिनोमिनेटर का जब निकालेंगे तो n into one की पावर में n minus one आएगा। तो m की पावर में जो भी, वन की पावर में जो भी है उससे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यहाँ पर m into one ही आ जाएगा न्यूमरेटर में। आप देखिए न्यूमरेटर में m into one आ जाएगा, डिनोमिनेटर में भी n into one आ जाएगा। तो एज अ रिजल्ट आपके पास जो आंसर आएगा वो है m by n। तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, यहाँ पर है x tends to zero, x plus two की पावर में है one by three minus two की पावर में वन बाय थ्री अपॉन में x है। अब देखिए यहाँ पर ना हम सारी चीज़ें चेंज कर देंगे, यहाँ पर लिमिट में भी हम दोनों साइड प्लस टू करा देंगे, तो ये x plus two tending to कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। और फिर ये x plus two तो है ही हमारे पास, इसकी पावर में वन बाय थ्री दिया हुआ है उन्होंने, साथ में हमें माइनस टू की पावर में भी वन बाय थ्री दिया हुआ है, होल अपॉन पे कर दीजिए x plus two एक कर लीजिए और फिर माइनस टू कर दीजिए, ठीक है। प्लस टू और माइनस टू कर दिया डिनोमिनेटर में। तो अब ये उस फॉर्म का हो गया कि limit x tends to a x power n minus a की पावर एन और अपॉन में x minus ए, तो वो होता है n, n यहाँ पर कितना है वन बाय थ्री है, a कितना है टू है और one by three minus one, ठीक है। तो ये हमारा बन जाएगा वन बाय थ्री इंटू टू की पावर में टू बाय थ्री। तो इस तरह से ऑप्शन वाइज हमारा ए ऑप्शन इसका करेक्ट है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में जो है यहाँ पर लिमिट x tends to one नहीं जीरो होना चाहिए, तो ये जीरो ले लीजिए आप। तो ये वन प्लस एक्स की पावर सिक्स माइनस वन है, अपॉन में one plus x whole square minus one है। तो अगर हम वही जैसे अगर हम पिछले क्वेश्चंस की तरह अगर देखें तो यहाँ पर हम जो है इसमें भी फॉर्मूला लगा सकते हैं N A N minus one वाला। तो ये आ जाएगा सिक्स इंटू वन की पावर में आ जाएगा सिक्स माइनस वन, जबकि डिनोमिनेटर में आएगा टू इंटू वन की पावर में टू माइनस वन। तो खैर ये तो वन की पावर में सिक्स माइनस वन हो या वन की पावर में टू माइनस वन हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो बेसिकली आपको आंसर सिक्स बाय टू से मिलेगा जो कि थ्री के बराबर है, और हमारा डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। यहाँ पर है limit x tends to two, one by x minus two है, minus two into two x minus three है, x cube minus three x square plus two x है डिनोमिनेटर में। ठीक है, तो हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, तो लिमिट तो जो भी है वो रहेगा ही हमारे पास, लिमिट x tends to two रहेगा। अब यहाँ पर जो है हमें एलसीएम लेने की ज़रूरत है, तो इसके लिए हमें इस वाले डिनोमिनेटर को फैक्टराइज करना पड़ेगा। तो one minus one by x minus two तो है ही हमारे पास, माइनस यहाँ पर two into two x minus three ये भी रहेगा ही, और इसको जब आप फैक्टराइज कराएंगे तो आपके पास सबसे पहले यहाँ पर x कॉमन आ रहा है। ठीक है, उसके बाद जो आपका बच रहा है वो है x square minus three x plus two. अब x square minus three x और प्लस टू है, ठीक है, इसको जब आप फैक्टराइज कराएंगे तो x square minus two x minus x plus two होगा, जो कि हो जाएगा x, x माइनस टू और minus one x minus two. इस तरह से x माइनस टू एक फैक्टर आएगा और x माइनस वन एक फैक्टर आएगा, मतलब ये किसका, x square minus three x plus two का। तो हमारे पास जो है ये वाली चीज यहाँ पर कॉपी कर देंगे, तो कॉपी कर देंगे, ये हो जाएगा आपका x माइनस वन और इनटू में x माइनस टू।
ब्रैकेट बंद। अब हम एलसीएम लेंगे अगर, तो हमारे पास देखते हैं क्या बच रहा है। लिमिट x tends to 2 है, यहाँ पर जो है एलसीएम लेंगे तो ये एक्स स्क्वायर माइनस वन यहाँ पर आ जाएगा, वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये आ जाएगा x square minus x minus four x और प्लस सिक्स और अपॉन में आ जाएगा x, x minus one, x minus two. ठीक है, अब जो है हम इसको माइनस फाइव एक्स हो गया, फिर जब हम इनको ब्रेक कराएंगे मतलब माइनस फाइव एक्स हो गया, x square minus five x plus six, फिर फर्दर हम x square minus five x plus six को जब कराएंगे फैक्टराइज तो हमारे पास यहाँ पर क्या आएगा, x माइनस थ्री एक फैक्टर आएगा और x माइनस टू भी एक फैक्टर आएगा। तो मतलब x minus two into x minus three और अपॉन में x into x minus one x minus two, x minus two cancel हो जाएगा न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में से। अब जब हम टू डालेंगे यहाँ पर तो टू माइनस थ्री तो माइनस वन हो जाएगा, जबकि नीचे अगर डालेंगे तो two into two minus one तो वन, टू इंटू वन तो टू, तो ये माइनस वन बाय टू हमारा आंसर आ जाएगा, जो कि बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट में हमारे पास देखिए limit x tends to zero root under two plus x minus root under two upon x है। जब भी इस तरह का क्वेश्चन मिलता है तो आपको रेशनलाइज करने के लिए बताया गया है, तो आप इसको रेशनलाइज कर दीजिए। रेशनलाइज करने के बाद आपको मिलेगा टू प्लस एक्स और minus two in the numerator, क्योंकि ये ए माइनस बी और ए प्लस बी से हम मल्टीप्लाई कराएंगे तो डिनोमिनेटर में आएगा root under of two plus x और plus root under of two, root under of x, oh it is root under of two, right. Now these two cancel हो जाएंगे, ये दोनों टू कैंसिल हो जाएंगे और हम जीरो जब डाल, डालेंगे यहाँ पर ये एक्स भी कैंसिल हो जाएगा तो ऊपर यानी कि वन बचा रह गया, जबकि डिनोमिनेटर में हम जब यहाँ पर जीरो डालेंगे तो ये एक्स खत्म हो जाएगा, तो root under two plus root under two तो टू रूट अंडर टू हो जाएगा। एज अ रिजल्ट हमारा जो आंसर है वो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Find the positive integer n so that limit x tends to five x power n minus five power n by x minus five is equal to five hundred. अब यहाँ पर क्या है कि वो n a n minus one वाला फॉर्मूला लग जाएगा। तो यहाँ पर जो है एन ए तो हमारा फाइव है, एन माइनस वन और ये इक्वल टू फाइव हंड्रेड है, ठीक है। तो अगर हम एन की वैल्यू फोर लिखेंगे ना तो ये फोर इंटू फाइव की पावर में थ्री हो जाएगा और ये फिर फाइव हंड्रेड के बराबर हो गया, यानी कि एन की वैल्यू कितनी आ गई, एन की वैल्यू है फोर। तो हमें एन की वैल्यू ही निकालनी है, तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। Question number ten trigonometric limit से संबंधित है। Limit x tends to pi by two है, sec x minus tan x है। तो यहाँ पर जो है अगर हम देखें तो हमें सेक एक्स को क्या लिख सकते हैं, वन बाय कॉस एक्स लिख सकते हैं, x tends to pi by two है। और tan x को क्या लिख सकते हैं, sine x by cos x. तो हमारा वन माइनस साइन एक्स और अपॉन में कॉस एक्स हो जाएगा। एलसीएम अगर हम ले लें तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब वन माइनस साइन एक्स को हम जो है क्या लिख सकते हैं, क्योंकि अगर हम यहाँ पर वैल्यूज डालेंगे ना तो ये इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी है जो कि नॉट डिफाइंड होता है, स्टिल ये जीरो बाय जीरो आ रहा है हमारे पास, ये भी इनडिटर्मिनेट फॉर्म ही होता है, ये भी इनडिटर्मिनेट फॉर्म होता है, infinity minus infinity, zero by zero भी इनडिटर्मिनेट फॉर्म होता है। तो वन माइनस साइन एक्स को हम फिर क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं cos x by two minus sine x by two का होल स्क्वायर, ये लिख सकते हैं। अब जो है और अपॉन में कॉस एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, cos x by two minus sine x by two और फिर ब्रैकेट में cos x by two plus sine x by two, ठीक है। अब इसमें देखिए ये कैंसिल हो जाएगा, ये टू है, ये कैंसिल हो जाएगा यहाँ से। अब आप वैल्यूज डाल दीजिए तो कॉस पाई बाय फोर हो जाएगा minus sine pi by four. तो पाई बाय फोर पे कॉस और साइन दोनों की वैल्यू सेम ही हो जाती है तो जीरो हो जाएगा न्यूमरेटर में, और डिनोमिनेटर में जो है हमें जीरो नहीं आ रहा है क्योंकि ये अब one by root two plus one by root two, तो वो जो है सम हो जाएगा, मतलब हमें जीरो नहीं आएगा। तो यहाँ पर जीरो बाय समथिंग है जो कि नॉन जीरो है, तो यानी कि हमें आंसर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।
अब तक के सेशन से पता चल गया होगा, क्योंकि हमने आधे क्वेश्चंस कर लिए हैं, तो अब पता चल गया होगा आपको कि इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, सब के आने के चांसेस बराबर ही हैं, कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Equally likely to come in the examination, equally likely to be asked in any examination है, ठीक है। तो ये term I के लिए आपका सिलेबस पूरा करेगा। यहाँ पर है limit x tends to zero sine two plus x minus sine two minus x upon x. अगर आप सीधा सीधा यहाँ सीधी वैल्यूज लगाएंगे तो देखेंगे कि sine two minus sine two मतलब जीरो, और न्यूमरेटर में जीरो आ गया, डिनोमिनेटर में भी एक्स है जीरो, तो ये जीरो बाय जीरो आ जाएगा, इनडिटर्मिनेट फॉर्म आ जाएगा, ठीक है बात। तो अब जो है हमारे पास यहाँ पर लिमिट x tends to zero है, लिमिट x tends to zero. यहाँ पर अब हमारे पास ट्रिगोनोमेट्री का एक बहुत, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, sine A minus sine B का, वो होता है two cos A plus B by two. तो टू कॉस अब ए प्लस बी मतलब two plus x plus two minus x, x x cancel हो जाएगा, टू टू फोर हो जाएगा बाय टू तो टू हो जाएगा। तो यहाँ पर टू कॉस टू आ गया और फिर यहाँ पर इंटू में आएगा sine two cos two into sine two x by two होगा जो कि एक्स दे जाएगा, और डिनोमिनेटर में भी हमारे पास एक्स है। अब लिमिट x tends to zero पे sine x by x one हो जाएगा, तो two cos two into one हो जाएगा। तो इस तरह से ये ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाता है, ठीक है। हमें पता है कि limit x tends to zero sine x by x one के बराबर होता है, तो हम आ, यहाँ पर वो वाला फॉर्मूला लगा लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, लिमिट x tends to zero है, sine x by x into one plus x है। बहुत ही डायरेक्ट क्वेश्चन है अगर आप देखें तो। तो इसमें क्या है कि आप सीधी वैल्यूज लगा दीजिए, तो साइन एक्स बाय एक्स तो वन हो जाएगा। अभी जैसे हमने आ, उसके लिए किया था, अभी लिमिट निकालने के लिए limit x tends to zero sine x by x जो है वो वन हो जाएगा, ठीक है। और फिर one by one plus cos zero, तो कॉस जीरो भी वन हो जाएगा, तो वन बाय टू हो जाएगा। इस तरह से हमारा जो आंसर है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, limit x tends to pi by two है, one minus sine x by cos x है, ठीक है। अब हमें जो है one minus sine x, x की जगह पे पाई बाय टू अगर रखेंगे तो ये जीरो बाय जीरो फॉर्म में हो जाएगा, क्योंकि ऊपर वन माइनस वन और नीचे कॉस पाई बाय टू तो जीरो ही होता है, तो जीरो बाय जीरो हो जाएगा। तो हमें इसको कैसे करना पड़ेगा, तो यहाँ पर जो है वन माइनस साइन एक्स जैसे है, और अपॉन में कॉस एक्स है। तो आप जो है चाहें तो रेशनलाइज कर सकते हैं, इसमें रेशनलाइज कर देते हैं, limit x tends to pi by two ही रहेगा हमारे पास तो। और उसके बाद जो है वन माइनस साइन एक्स को रेशनलाइज कराएंगे वन प्लस साइन एक्स से मल्टीप्लाई करके, तो वो हो जाएगा one minus sine square x, ultimately वो हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स, ठीक है। यानी कि ऊपर आपका कॉस स्क्वायर एक्स आ गया और नीचे आपका क्या है, कॉस एक्स है, और साथ में आपने जो रेशनलाइज करने के लिए वन प्लस साइन एक्स से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई किया था तो वो है, ठीक है। इस तरह से हमारे पास ये आ जाएगा, कॉस एक्स से कॉस स्क्वायर एक्स कैंसिल हो जाएगा। अब पाई बाय टू आप निश्चिंत होकर डाल दीजिए, ये जीरो बाय जीरो फॉर्म तो नहीं बनेगा। कॉस जीरो क्या होता है, वन होता है, वन प्लस साइन एक्स तो one plus sine pi by two, तो वन प्लस वन हो गया जो कि टू हो जाएगा, तो one by two will be the answer, right. तो बी पार्ट इसका, बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, लिमिट x tends to zero है, मॉड एक्स बाय एक्स है। यहां पर हम जो है इसको पता करने के लिए, क्योंकि ये मॉड्यूलस फंक्शन है ना, तो एल एच एल और आर एच एल दोनों निकालना पड़ेगा। जब आप एल एच एल निकालेंगे तो ये हो जाएगा limit x tends to zero minus, ठीक है, और जीरो माइनस के लिए ये माइनस एक्स होता है, क्योंकि जीरो से कम के लिए जो मॉड्यूलस फंक्शन है उसकी वैल्यू माइनस एक्स निकलती है, और अपॉन में एक्स है, एक्स से एक्स कैंसिल करा देंगे तो ये आ जाएगा माइनस वन। जबकि आर एच एल में क्या निकलेगा, आर एच एल में आएगा limit x tends to zero plus, ठीक है, और जीरो प्लस में हमारे पास यहाँ पर क्या आएगा, एक्स बाय एक्स आएगा, तो ये हो गया वन, ठीक है। तो यहाँ लिमिट देखिए L H L minus one है, आर एच एल वन है, यानी कि लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट, क्योंकि लिमिट एग्जिस्ट करने के लिए इन दोनों का बराबर होना बहुत ही जरूरी है। एक्चुअली अगर ये दोनों बराबर नहीं है तो limit does not exist. Question number fifteen देखते हैं, यहाँ पर क्या है, लिमिट x tends to one है, लिमिट x tends to one है और आपको x माइनस वन दिया हुआ है। तो ये जो है x जो दिया हुआ है ना, यहाँ जो फंक्शन जो दिया हुआ है वो एक ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है। उसमें क्या है कि अगर हम वन से कम वैल्यू लेंगे, ठीक है, यहाँ पर देखिए लिमिट x tends to one है, तो वन से अगर हम कम वैल्यू लेंगे तो हमें यहाँ one minus h L H L निकालना पड़ता है और यहाँ माइनस वन, ठीक है। तो ये जो है हमारे पास क्या दे जाएगा, माइनस एच जो कि माइनस वन के बराबर हो जाता है, ठीक है।
और इसी तरह से जब हम प्लस एच की बात करेंगे तो वो जीरो आ जाएगा, तो ये जो है डज नॉट एग्जिस्ट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि फिर से ये एल एच एल जो है वो आर एच एल के बराबर नहीं निकलेगा हमारा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16 देखिए, लिमिट x tends to 0 है, x into sine one by x is equal to, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इजी भी है। इसका जो लिमिट होगा वो जीरो होगा। ये जीरो इस वजह से होगा क्योंकि जीरो इंटू, अब यहाँ पर देखिए साइन वन बाय एक्स है, हमें पता है कि साइन वन बाय एक्स हो या जो भी है, यहाँ पर साइन की वैल्यू कितनी होती है, साइन की वैल्यू जो है हमेशा माइनस वन और वन के बीच में लाई करती है, तो ठीक है। तो एन ऑसिलेटिंग नंबर आप ऐसे लिख सकते हैं, an oscillating number lying between minus one and one. तो ऑब्वियस है अगर आप कोई ऐसे नंबर को जो कि माइनस वन और वन के बीच में लाई कर रहा है उसको जीरो से मल्टीप्लाई कराएंगे तो आउटकम क्या आएगा, जीरो आएगा, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जीरो। क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, क्वेश्चन नंबर 17 है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर if limit x tends to 1 x power 4 minus 1 by x minus 1 is equal to x cube minus k cube by x square minus k square, limit x tends to k दिया हुआ है। तो हमारे पास यहाँ पर जो पहला वाला है उसमें जो हम अगर फॉर्मूला लगाएंगे तो वो क्या आ जाएगा, 4 इंटू वन की पावर में 3, 4 माइनस वन तो 3, और इधर राइट हैंड साइड में क्या आएगा, ऊपर आएगा थ्री के स्क्वायर, जबकि डिनोमिनेटर में आएगा टू के, बस टू के पावर वन होगा तो वो हम लिखेंगे नहीं, तो ये के से एक के कैंसिल हो गया। तो यहाँ पर क्या आ रहा है हमारे पास, k is equal to eight by three आ रहा है, ठीक है, तो एट बाय थ्री आ रहा है, तो देख लीजिए सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है पर आपको पूछा जा सकता है। लिमिट एक्स टेंड्स टू 0 है, साइन थ्री एक्स है अपॉन में साइन सेवन एक्स है, तो लिमिट एक्स टेंड्स टू 0 है, sine three x by Three x into three x कर देते हैं ताकि हम वो फॉर्मूला लगा सके कि limit x tends to zero sine x by x one हो जाएगा, तो ये पार्ट इसका वन हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह से साइन सेवन एक्स है, साइन सेवन एक्स अपॉन में सेवन एक्स कर दीजिए, इंटू में सेवन एक्स कर दीजिए, sine seven x by seven x one हो जाएगा। अब यहाँ देखिए ये एक्स और ये एक्स कैंसिल करा दीजिए, ये दोनों एक्स कैंसिल हो गए, ये वन हो चुका है, ये वन हो चुका है, तो थ्री बाय सेवन आंसर आ जाएगा। तो आप देख लीजिए थ्री बाय सेवन कहाँ पर है, थ्री बाय सेवन है सी पे, तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन और आज के सेशन का सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है, limit x tends to zero one minus cos two x by x square. अब देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन भी है ये, limit x tends to zero है, one minus cos two x को हम क्या लिख सकते हैं, टू साइन स्क्वायर एक्स लिख सकते हैं और अपॉन में है एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब क्या होगा, sine square x by x square और limit x tends to zero है, limit x tends to zero है तो वो वन हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, वन स्क्वायर हो जाएगा बेसिकली, तो वो अल्टीमेटली वन ही आ जाएगा। तो टू हमारा इसके आ, इसका आंसर आ जाएगा, लिमिट का आंसर आ जाएगा। तो हमारा आंसर जो है यहाँ पर क्या बन जाएगा, टू बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी और आज के सेशन का आखिरी क्वेश्चन है, limit x tends to pi sine x by x minus pi. तो यहाँ पर जो है हम लिमिट थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, मॉडिफाई कर देते हैं। लिमिट हम कर लेते हैं pi minus x, pi minus x tending to zero कर लेते हैं, ठीक है। तो क्या होगा कि आप जो है यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, साइन ये जो x है उसको भी आप पाई माइनस एक्स लिख सकते हैं, क्योंकि साइन पाई माइनस एक्स भी साइन x ही होता है। और नीचे जो है आप इसको माइनस कॉमन लेंगे तो ये पाई माइनस एक्स आप इसमें कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। और अब जो है ये sine pi minus x by pi minus x तो वन हो जाएगा, तो ये माइनस वन इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। बहुत ही इजी कंसेप्ट है समझने के लिए तो। और इसका PDF भी आपको प्रैक्टिस करने के लिए अवेलेबल है विद आंसर्स, तो आप जो है वहाँ से डाउनलोड करके, मतलब उसके लिए आपको हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना पड़ेगा। आप जब टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पर जो है आपको जो CLASS XI के लिए MATHS के लिए टेलीग्राम ग्रुप है AIMC Education, Maths class eleventh, class eleventh maths एक ग्रुप है, AIMC Education class eleventh maths, तो वहाँ पर आपको जो है इसका PDF मिल जाएगा, विद आंसर मिल जाएगा, तो आप इसकी प्रैक्टिस करके खुद आंसर वेरीफाई कर सकते हैं। तो आप इसका बेनिफिट ज़रूर उठाइए। अगर आपने AIMC Education channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको AIMC Education channel में जो भी वीडियो अपलोड किए जाएं तो उसकी जानकारी तुरंत ही, तत्काल ही मिल जाए। बहुत ही जल्द हमारी मुलाकात होगी, तब तक के लिए thank you so much, thank you so much for being with us, thanks a lot, enjoy yourself.